आदिपुरुष इस साल की एक मच अवेटेड फिल्म थी जो फाइनली रिलीज हो चुकी है। हालाँकि फिल्म बॉक्स ऑफिस पर अच्छा कर रही है, लेकिन दर्शकों को ये फिल्म रास नहीं आ रही है। पांच कारण बताता हूँ कि क्यों ये फिल्म दर्शकों के गले नहीं उतर रही है। Reason number one, film completely एक डिफरेंट पर्सपेक्टिव दिखाती है, एक ऐसी गाथा की जो भारतीय जनमानस के मन में बसी हुई है। फिल्म के राम जी हो, सीता हो, लक्ष्मण हो, हनुमान जी हो या फिर रावण, कोई भी आपकी संकल्पनाओं पर खरे नहीं उतरते, बल्कि उनके उलट ही नजर आते हैं। रीजन नंबर टू, फिल्म हद से ज्यादा वीएफएक्स पर डिपेंड है। फिल्म का हर फ्रेम बनावटी लगता है और वीएफएक्स भी कुछ अच्छे क्वालिटी का नहीं है। रीजन नंबर थ्री, फिल्म का बहुत ही पुअर स्क्रीन प्ले और क्रिंजी डायलॉग। फिल्म रामायण के एक पर्टिकुलर पार्ट को ही डिपिक्ट करती है, लेकिन जो स्क्रीन प्ले है वो इतना पुअर है और जो डायलॉग्स हैं वो इतने क्रिंजी हैं कि आपको यकीन भी नहीं होगा कई बार कि क्या ये सच में हो रहा है। चौथा जो रीजन है वो है निर्देशक का ओवर कॉन्फिडेंस। उन्हें ये लगता है कि शायद रामायण के नाम पर वो कुछ भी परोस देंगे और दर्शक उसको दोनों हाथों से रिसीव कर लेंगे, पर ऐसा होता नहीं है। जब आप लोगों की भावनाओं के साथ छेड़छाड़ करेंगे तो वो किसी को भी बर्दाश्त नहीं होगा। तानाजी जैसी फिल्म बनाने वाले निर्देशक से इस बात की उम्मीद नहीं थी। And last but not the least, film की इंटेंशन साफ नहीं लगती है। फिल्म एक पॉपुलर पॉलिटिकल आइडियोलॉजीज को भुनाने की कोशिश करती हुई नजर आती है। कई बार ऐसी चीजें मिसफायर कर जाती हैं। जब आप रामायण जैसे इपिक पर काम करते हैं तो आपकी इंटेंशंस प्योर होनी चाहिए, साफ होनी चाहिए, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं लगता। आदि पुरुष एक आइकॉनिक फिल्म हो सकती थी, बट सैडली ऐसा हुआ नहीं। अगर आप ये फिल्म देख चुके हैं तो मुझे बताइए कमेंट्स में कि आपको ये फिल्म कैसी लगी।